देखिए, लगातार आपको धरने प्रदर्शन पर बैठे हुए काफी समय हो गया है और बहुत बार प्रदर्शन भी किया गया, लाठीचार्ज भी हुआ, कई तरह की मार भी खाई गई, लेकिन उसके बावजूद भी मात्र सिर्फ आश्वासन ही।
आशीष शुक्रिया। आज हमारे धरने प्रोटेस्ट को आठ महीने एक दिन हो गया और जब हमने धरना शुरू किया था तो हमारे स्टेट डिपार्टमेंट को इरीगेशन के साथ ही रावी तवी के और बाकी डिपार्टमेंट के साथ ही टाइम टाइम से हमारे पास आते रहे कि हम भी आपके साथ क्लब होना चाहते हैं। तो हमने इनको कहा आप अपने अपने डिपार्टमेंट में धरना दीजिए कि हम हर तरह से आवाज़ आनी चाहिए। और हमें उस चीज़ की खुशी है कि 28 तारीख को जो डोगरा चौक बंद किया पीएचई के डिपार्टमेंट ने, उसमें एस्टेट के साथ ही भी इरिगेशन वालों को अपने ऑफिस से बाहर नहीं निकलने दिएगा, वहाँ पे पुलिस निकाल गेट बंद कर दिए गए। वो मेरे कहने का ये टोटल ये मकसद है कि हमारा सीधा स्पष्ट एक सवाल है एलजी प्रशासन से, आज आठ महीने से इनकी जो क्रिमिनल साइलेंस है, साइलेंस की हुई है कि आप नेगोशिएट करो। सरकारें किस लिए होती हैं? बातचीत के लिए। अगर आपने बातचीत ही नहीं करनी तो आपने ये लोग क्यों, इनको धोखेबाजी क्यों कर रहे हो? आप लारा लापा क्यों दे रहे हो? अगर आपको लगता है इनके बगैर काम चलता है साठ हज़ार लोगों के बगैर, तो आप इनको दस दिन की छुट्टी पे सब सबको भेज दो, कैजुअल लेबर daily wagers को दस दिन की छुट्टी के लिए। ये jammuandkashmir का निज़ाम अगर ठप ना हो जाए तो हम चैलेंज करते हैं, आज एलजी साहब आर्डर निकालेंगे जितने daily wager casual labour हैं ये दस दिन की छुट्टी पे चले जाएँ, फिर इनका ये जितने डिपार्टमेंट हैं खुद पता लगेगा। खासकर मैं पीएचई की बात करूँ, एसेंशियल सर्विस है, ट्वेंटी फोर इंटू सेवन काम करने वाले लोग हम सुबह चार बजे से लेकर रात को बारह बजे, बारह से लेकर चार राउंड द क्लॉक हम काम करने वाले लोग हैं। और एस आर ओ सिक्सटी फोर की डिमांड जो है कोई नई डिमांड नहीं हमारी, ना कोई बड़ी डिमांड है, इसको होल्ड किया गया। जितने ये डिपार्टमेंट आपके सामने खड़े हैं, इरिगेशन वाले, रावी तवी वाले, एस्टेट वाले या बाकी डिपार्टमेंट नहीं, नहीं आ सके, हम सब लोगों की सिर्फ अकेले सात हज़ार फाइल पीएचई की है, इनकी तीन चार सौ फाइल है, इरिगेशन की फाइल जो कंप्लीट फाइलें हैं, और हर एक साथी को कम से कम पंद्रह साल प्लस से सब लगे हुए, पंद्रह से नीचे कोई दो परसेंट होंगे, और सबकी एज जो है फोर्टी फाइव प्लस हो गई है। तीसरा क्या है, सबके बच्चे जब लगे थे छोटे छोटे थे, कुछ अनमैरिड थे, आज वो मैरिड हो गए, आज उनकी ज़रूरतें बढ़ गई हैं, और दिहाड़ी देने के नाम पे तीन सौ रुपया। हम उनसे पूछें स्मार्ट सिटी में जो आपने लोग लगाए हैं उन टेक्निकल लोगों को क्या दे रहे हो? दो दो हज़ार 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 रुपया पर डे दिया जाता है, लेकिन जब हमें देने की बारी आती
लगता है, क्या लगता है कि सरकार की तरफ से अब एकदम से चुप्पी क्यों साध दी गई? क्योंकि पहले एक बड़ा ऐलान देखने को मिला, एक बड़ा आश्वासन सामने आया कि सत्तर हजार डेली वेजर को यहाँ पर बहुत जल्द नियमित जो है वो किया जाएगा, एक अच्छी खबर देखने को मिलेगी, लेकिन उसके बाद अचानक से एक चुप्पी।
देखिए मैडम, मैं आपको बताऊं, जिस भी ऑफिसर से हमारी बात हुई पिछले आठ महीने से, मैं आपको देव पहले सुना, हमारे प्रिंसिपल सेक्रेटरी परमार साहब थे, उनसे बातचीत हुई दो तीन राउंड की, तो उन बाद में वो भी शांत हो गए। उसके बाद म्युनिसिपल कमिश्नर jammu ने, यादव साहब ने हमें बुलाया, ठीक है हम बात करते हैं, उसके बाद वो भी शांत हो गए। डीसी jammu ने चार बार बुलाया, वो भी शांत हो गए। उसके बाद डिपगाम साहब ने आश्वासन दिया, ये सारे लोग साथ तब साथ थे, इनके सामने कहा कि हम लोग आपका एक महीने का टाइम हमें दीजिए। ये बाईस दिसंबर की बात है।
और 28 जनवरी को इसलिए हमने प्रोग्राम किया कि उन्होंने अपना वादा पूरा नहीं किया।
और 28 जनवरी को आपको ये बताते चले कि लाठीचार्ज भी हुआ, उससे पहले भी कई बार जब daily wagers ने धरना प्रदर्शन अपना बढ़ाया है या फिर राजभवन की तरफ कूच करने की कोशिश की, तब भी लाठीचार्ज जो वो किया गया। आपको क्या लगता है कि लाठीचार्ज एक विकल्प है या फिर आप लोगों को डराने की कोशिश थी और एकदम से फिर चुप्पी साध ली गई?
देखिए मैडम जी, लाठीचार्ज छोड़ के गोली चला डरने वाले तो हम है नहीं। हमने पहले भी बोल दिया था कि जो मर्जी हो जाए, अब हम पीछे नहीं हटेंगे, चाहे हमारी जान क्यों ना चला जाए। हम बार बार यही कह रहे हैं गवर्नमेंट को, अभी भी अभी भी एलजी प्रशासन से हम उम्मीद करते हैं कि हमारा काम जो कर दीजिए। बीजेपी वाले तो चुपचाप बैठे हुए हैं, कमेटियां बनाने से या कुछ बातें करने से कुछ नहीं होगा। झूठे जो आर्डर निकालते हैं, ये कौन सा तरीका है? हमारा तो मजाक बना दिया है ना लोगों ने। हम ये कहना चाहते हैं कि अभी अट्ठाईस तारीख को आपने देखा हमारे ऊपर लाठीचार्ज हुई, हमारे साथी कितने जख्मी हो गए हैं, लेकिन कोई बोलने के लिए तैयार नहीं है। हम ये कहना चाहते हैं अगर डेली वेजर और ज़्यादा आग बबूला हो गया, पता नहीं क्या हो जाएगा। इसको समझने के लिए एलजी प्रशासन को समझना होगा और बीजेपी वालों को भी समझना होगा। मैं जितने भी डे, डे, daily wager, जितने भी डिपार्टमेंट के daily wager हैं, कासर का कासर हजार एक बार फिर जरूर प्रोटेस्ट में उतरेगा।
मतलब कि एक बार फिर से चेतावनी देने की कोशिश हुई है। क्या लगता है कि सरकार अभी तक आपकी मांगों को मानने के लिए राजी क्यों नहीं हो रही है? कहाँ पर त्रुटियां रह रही हैं, क्या कारण?
मैम, पहला तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो मीडिया हमारी बात टेबल टॉक तक पहुंचा रहे थे। मुझे समझ नहीं आ रही कि ये जो सरकार है ये अनदेखी कर रहे हैं, एलजी प्रशासन खुद वो गहरी नींद के सोए हुए हैं, भारतीय जनता पार्टी के वो खुद गहरी नींद के सोए हुए। हमारा तो मजाक लिया लिया, हमें तो जख्म दिए दिए, हमारे बच्चों को भी जख्म दिए इन लोगों ने। हमारे बच्चे भी सोच रहे हैं ये जो ऑर्डर आया है हो सकता है हमारे माँ बाप पापा हमारे रेगुलर पॉलिसी की हकदार बन गया। लेकिन मैं कहता हूँ ये रेगुलर पॉलिसी का एक मजाक ले रहा और इन लोगों को जो इसने ये ऑर्डर निकाला उनको सलाखों के पीछे करना चाहिए, उनको अंदर करना चाहिए जो हमारी बच्चों के साथ जो बेइंसाफी कर रहे हैं। क्योंकि हम जले हुए, हमारे जख्म हुए हैं, लेकिन हमारे बच्चों का शोषण हो रहा है, हमारे बच्चे स्कूलों से बाहर निकले आ रहे हैं। लेकिन हम jammu province में क्या मांगेंगे? ये दो वक्त की रोटी मांग रहे हैं, अपने बच्चों का हक मांग रहा है, तो क्या मिल रहा है? जी प्रशासन से पूछना चाहता हूं, हमें क्या मिल रहा है? लाठियां मिल रही है। लाठियों से अच्छा हमें एक एक को गोली मार दिया जाए और हमारी जिंदगी खत्म हो जाएगी, ताकि हमारे बच्चे भी सीखे कि jammu kashmir में क्या हो रहा है। ये नए नए इशू उठा, उठा रहे हैं, नए नए वो कर रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी वाले नए नए सोसे छोड़ रहे हैं, नए नए वो कर रहे हैं। किस किस के साथ मैम हम नहीं मिले हैं? हम रविंद्र रैना से, हम माननीय उससे मिले, हम डिबकाम से मिले, एलजी प्रशासन से मिले, महापुरुष इनसे मिले, किस किस के साथ नहीं मिले। कहां जाए? हमारे लिए jammu kashmir में दरवाजे बंद हो गया, लेकिन हम छोड़ेंगे नहीं।
मतलब रोष देखिए आपके गुस्सा, गुस्सा किस तरह से है, सातवें आसमान पर गुस्सा इस वक्त है और वो जायज भी है, क्योंकि जो लोग 20 से 30 सालों से लगातार धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, घर के अंदर अगर वो निर्वाह नहीं कर पा रहे हैं, बच्चों को पढ़ा नहीं पा रहे हैं सही तरीके से, और माँ बाप के दिल के ऊपर क्या इस वक्त गुजर रही है वो इनके गुस्से से और बात करने के अंदाज से आप अंदाजा उसका लगा सकते हैं कि कितनी परेशानी के दौर से ये लोग गुजर रहे हैं।
आर का पार मरेंगे एक बार, कभी पीछे नहीं हटेंगे।
क्योंकि एक अपना परिवार अगर आपको चलाना है, वहां पर अगर पैसा नहीं है खाने के लिए, रोटी नहीं है घर के अंदर तो फिर कई तरह के सवाल उठते हैं, क्योंकि कहते हैं ना कि रोटी, कपड़ा और मकान, ये तीन चीजों के लिए लोग यहाँ पर लड़ जाते हैं, एक दूसरे को मारा जाता है, लड़ाई होती है, लेकिन अगर वो भी नहीं मिलता है तो फिर सोचिए कि किस तरह से मंजर जो है वो बनता है। तो केंद्र शासित प्रदेश के अंदर एक उम्मीद एलजी प्रशासन से जरूर इन लोगों ने लगाई थी, सरकार से जरूर लगाई थी, लेकिन वो कहीं ना कहीं।